जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD क्या है। जी हाँ, या SSC GD kya hota hai, इसकी पूरी जानकारी आप इस वीडियो में देखेंगे। SSC GD constable 2024 भर्ती में अगर आप जा रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में SSC GD constable की जितनी भी डिटेल्स है, जितनी भी जानकारी है, वो यहाँ पर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है, अगर देखिए सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं कि SSC GD जो है कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी कांस्टेबल के पद के लिए जो है आयोजित की जाने वाली राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा है। ठीक है, जिसके अंतर्गत जो है जो पैरामिलिट्री फोर्स है, ठीक है, अर्धसैनिक बल है, जिसमें BSF, CISF, CRPF, ITBP, SSB, Assam rifle, ठीक है, राइफलमैन जीडी, एनआईए, एसएसएफ और एनसीबी के पोस्ट पर जो है ये SSC GD के थ्रू जो है भर्ती करवाती है। इसके माध्यम से देश की जो सेवा करने का अवसर है वो आपको प्राप्त होता है। और अगर आप SSC GD में जाना चाहते हैं तो इससे जुड़ी पूरी जानकारी आप लोगों को होनी चाहिए। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि SSC GD में कौन-कौन सी पोस्ट पर भर्ती होती है। इनमें से कोई भी एक पोस्ट आपको सिलेक्ट करना होगा जो भी इस पोस्ट में आप जाना चाहते हैं। सबसे पहले बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, है ना, उसके बाद है आप लोगों का सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स यानी सीआईएसएफ, ठीक है, बीएसएफ हो गया, सीआईएसएफ हो गया, उसके बाद सीआरपीएफ यानी सेंट्रल रिजर्व पुलिस बल, ठीक है, इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस यानी आईटीबीपी, सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी, उसके बाद नारकोटिक्स ब्यूरो की न्यू वैकेंसी को ऐड किया गया है, इसमें एनआईए की वैकेंसी भी आती है, ठीक है, एनआईए की वैकेंसी भी आती है, फिर आपका है एसएसएफ, ठीक है, सशस्त्र सिक्योरिटी फोर्स। ये इतनी पोस्ट है जो कि SSC GD के अंतर्गत एसएससी जो है भर्ती कराती है। इसमें एसएससी का काम सिर्फ है कि आपका एग्जाम लेना है, उसके बाद ये फोर्स अपने अपने जो है फोर्स जो कि बीएसएफ है तो बीएसएफ का फिजिकल हो, मेडिकल हो, सारा प्रोसेस जो है वही फोर्स कंडक्ट करवाती है। अब देखिए यहाँ पर SSC GD के लिए आवश्यक योग्यता क्या है, फॉर्म भरने के लिए कौन फॉर्म भर सकता है। तो इसमें अगर हम बात करें आयु सीमा की तो 18 से लेके 23 साल की जो है इसमें आयु सीमा रहती है, है ना। और इसमें अगर बात करें तो ओबीसी अगर आप है तो यहाँ पर 3 वर्ष, ठीक है, एसटी एससी को 5 वर्ष की छूट यहाँ पर मिलती है। ऑल इंडिया से आप कहीं से भी जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों इसके लिए जो है एलिजिबल रहते हैं। तो यहाँ पर मैंने बता दिया आपको 10वीं पास अगर आप है, ठीक है, इसमें परसेंटेज का जो है कोई इशू नहीं रहता है कि आपने 10वीं में कितने परसेंट से जो है पास की है। अब यहाँ पर आप देखिए किस तरीके से सिलेक्शन प्रोसेस रहता है, इसको हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं, क्योंकि सिलेक्शन प्रोसेस आपको पता होना चाहिए कि आपको किन किन जो है सिलेक्शन प्रोसेस से गुजरना यहाँ पर पड़ने वाला है। ठीक है, देखिए SSC GD का सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से, तो इसमें आपको 4 चरणों से जो है गुजरना होगा। 4 चरण इसमें जो है होते हैं। सबसे पहला है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी सीबीटी होगा, एग्जाम होगा। यह चयन प्रक्रिया का पहला चरण है जो कि एक कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन परीक्षा होती है, है ना, जिसमें आपको 160 अंकों का जो है प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें 80 क्वेश्चंस जो है रहते हैं और ये सिलेबस पिछली बार से चेंज किया गया है, है ना। अब यहाँ पर ये आपको होगा, इसमें अस्सी अंक पूछे जाएंगे और यहाँ पर एक बटे सॉरी zero point two five की जो है आपको नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलती है एग्जाम में, ठीक है। यानी आपने चार प्रश्न अगर गलत किया तो आपका जो एक सही वाला प्रश्न है वो भी गलत हो जाएगा, ठीक है। यानी टोटल पाँच प्रश्न गलत हो जाएंगे इस तरीके से। तो ये आप चीज़ याद रखिएगा। उसके बाद फिजिकल होता है, फिजिकल होता है, फिजिकल में क्या होता है वो भी हम डिस्कस करेंगे आगे, और कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम का क्या सिलेबस रहता है, एग्जाम पैटर्न रहता है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो उससे आपका उसके बाद जो सेकंड स्टेप है वो आपका फिजिकल टेस्ट, ठीक है। इसमें आप लोगों के पहले चरण में जो स्टूडेंट पास हो जाते हैं उससे आठ गुना स्टूडेंट्स को जो है बुलाया जाता है, ठीक है। आठ गुना स्टूडेंट्स को जो है सेकेंड स्टेज के लिए फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। उसमें आप लोगों का जो है पीईटी होगा, यानी आपके शारीरिक माप की जो है जांच की जाएगी, उसके बाद आपकी दौड़ होगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पर आप देखिए फिजिकल टेस्ट की अगर हम बात करें, इसके दौरान उम्मीदवार की हाइट और छाती को मापा जाता है, ठीक है। हाइट कितनी चाहिए, छाती कितनी चाहिए, वो भी हम आगे देखेंगे। उसके बाद फिर फाइनल जो स्टेज है आपका मेडिकल टेस्ट होता है। अब मेडिकल में अगर हम बात करें तो देखिए इसमें आप लोगों को जो है उम्मीदवार अपनी जॉब को सभी कार्यों को पूरा करने के लिए शारीरिक रूप से जो है पूरी तरह स्वस्थ होना चाहिए, या फिर किसी भी तरह की पुरानी बीमारी इसे सुनिश्चित करने के लिए उम्मीदवार का मेडिकल टेस्ट किया जाता है, जिसमें पास करने के उम्मीदवार सभी आवश्यक डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन भी किया जाता है। मेडिकल में ही आपके फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है की जाते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ देखेंगे आपकी यहाँ तक का जो स्टेज है कि आपने सबसे पहले आपने फॉर्म अप्लाई किया, फॉर्म अप्लाई के बाद आपने एग्ज़ाम दे दिया, एग्ज़ाम देने के बाद आपका फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद आपका मेडिकल होगा। अब यहाँ पर इन सब में बीच की जो चीज़ें हैं वो हम डिस्कस करते हैं, जैसे कि आपके एग्ज़ाम का क्या सिलेबस है, ठीक है, आप लोगों के फिजिकल में क्या जो है वहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगी जाती है, हाइट हो, है ना, छाती हो, चाहे कितनी दौड़ यहाँ पर की जाती है, सारी चीज़ें हम आगे देख रहे हैं। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसकी सैलरी और जॉब प्रोफाइल के बारे में कि किस तरीके से इसकी जॉब प्रोफाइल रहती है। तो देखिए सिलेबस जो इसका रहता है, एग्ज़ाम इंपॉर्टेंट है, तो बीस बीस प्रश्न सभी टॉपिक से आपको पूछे जाएंगे, चाहे वो रीजनिंग हो, ठीक है, जीके हो, गणित हो, चाहे हिंदी और अंग्रेजी हो, ठीक है। इसमें जो है आपके जो है जीरो पॉइंट फाइव की जो मार्किंग होती है टू फाइव की, ठीक है, इसमें एक गलत करेंगे तो आपके जो है पाँच जो क्वेश्चन, अगर चार क्वेश्चन आपने गलत किया तो एक जो सही क्वेश्चन है वो भी गलत हो जाएगा, टोटल पाँच क्वेश्चन जो है गलत हो जाते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो आप लोगों के रीजनिंग से बीस प्रश्न पूछे जाएंगे जिसके लिए चालीस अंक रहेंगे। जनरल जो अवेयरनेस है जीके जीएस उससे आपके बीस प्रश्न पूछे जाएंगे जिसके लिए चालीस अंक आपको दिए जाएंगे, है ना। प्रारंभिक गणित मैथ्स आएगी आपको चालीस नंबर की, और बीस जो क्वेश्चन है वो अंग्रेजी या हिंदी कोई भी अपने हिसाब से आप चुन सकते हैं। अगर आपने हिंदी माध्यम से दसवीं पास की है, बारहवीं पास की पढ़ाई की है तो आप उसको चुनेंगे, अगर अंग्रेजी से किए तो उससे चुनेंगे। एक सौ सॉरी अस्सी जो है टोटल प्रश्न रहेंगे, एक सौ साठ जो है यहाँ पर अंक दिए जाएंगे और एक घंटे का आपको इसके लिए समय दिया जाएगा। ये तो हो गई सिलेबस की बात, और इसको और भी डिटेल टॉपिक वाइज सारी चीज़ें समझना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब एग्ज़ाम के बाद आपका जो कट ऑफ बनता है उसके बाद फिजिकल होता है। तो देखिए फिजिकल की बात करें तो यहाँ पर जो लंबाई है वो देखिए जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी के लिए 170 सेंटीमीटर चाहिए पुरुषों के लिए, और महिलाओं के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। वहीं एसटी कैटेगरी से अगर आप है तो एक सौ बासठ दशमलव पाँच पुरुषों के लिए, एक सौ पचास दशमलव, सॉरी, एक सौ पचास सेंटीमीटर आपकी महिलाओं के लिए, ठीक है। वहीं सीने की बात करते हैं तो देखिए सीना जो है S T S C O B C के लिए 80 से 85 आपको करना है। वहीं एस टी कैटेगरी के लिए 76 से लेके 81 सेंटीमीटर जो है आपको करना होगा। और फीमेल में जो है सीने की माप नहीं होती है, ये याद रखिएगा। अब देखिए उसके बाद आपको आपने हाइट में आपने कंप्लीट कर लिया, आपकी हाइट जितनी मांगी उतनी है, सीना जितना मांगा उतना है। तो फिर उसके बाद आपकी रनिंग होती है, रनिंग होती है 5 किलोमीटर की, ठीक है, मेल कैंडिडेट के लिए, और इसके लिए समय मिलता है 24 मिनट। वहीं फीमेल के लिए जो है आपका 1.6 किलोमीटर की रनिंग होती है और 6.5 जो है मिनट का समय दिया जाता है। सॉरी, ये आप लोगों के लद्दाख रीजन के लिए six point, one point six kilometre की रनिंग होती है और 6.5 मिनट का समय आपको दिया जाता है। फिर महिलाओं के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है 1.6 किलोमीटर की रनिंग होती है और आठ दशमलव पाँच मैंने साढ़े आठ मिनट का समय आपको दिया जाता है, है ना, याद रखिएगा ये। और फिर आप लोगों को जो है 800 मीटर की दौड़ होती है, ठीक है, इसमें आप लोगों को जो है 4 मिनट का जो है समय दिया जाता है। तो ये आप लोगों का फिजिकल का जो क्राइटेरिया है, ठीक है, क्या होगा, क्या इस तरीके के जो दौड़ है, ठीक है, सीना है, हाइट है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर हमने डिस्कस कर ली। अब हम बात करते हैं सैलरी की, इसकी सैलरी किस तरीके से क्या मिलती है, ठीक है। उसके बाद जॉब प्रोफाइल की बात करेंगे। देखिए यहाँ पर सैलरी की अगर हम बात करते हैं तो इसका बेसिक जो है वो 21,700 रहता है, ठीक है, बेसिक पे जो है 21,700 रहता है। उसके बाद आपका जो टीए है, ठीक है, टीए अलाउंस जो मिलता है, ठीक है, वो आप लोगों को जो है आपके सफ़र करने के अनुसार मिलता है। आप जिस पोस्ट पे अप्लाई करते हैं आपको जितना सफ़र करना पड़ रहा है उस पोस्ट के लिए, उसमें आप लोगों को जो है ये पैसे उस अकॉर्डिंग जो है मिलते हैं। हाउस रेंट की बात करें, ठीक है, अब जहाँ रहते हैं उसमें हाउस रेंट की बात करें तो यहाँ पर ये आप लोगों का पच्चीस सौ अड़तीस रुपये मिलता है और ये समय के साथ बढ़ता है, ठीक है। डीए की बात करें, डीए भी आप लोगों को जो है यहाँ पर चार सौ चौंतीस रुपये मिलता है, ठीक है, और ये भी आपके समय के साथ बढ़ता है जैसे जैसे जो है सरकार डीए में बढ़ोतरी करती है। टोटल अर्निंग आपकी पच्चीस हज़ार आठ सौ छियानवे होगी शुरुआत में, और नेट अर्निंग आपको जो कट पिट के आपकी तेईस हज़ार के आसपास अभी मिलेगी जब आप ज्वाइन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये चीज़ें एक समय, एक ही सैलरी हर समय नहीं रहती, समय के साथ सैलरी जो है बढ़ती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पोस्ट वाइज जो है सैलरी जो है अलग-अलग होती है। अब यहाँ पर पोस्ट वाइज सैलरी की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर पोस्ट वाइज सैलरी की बात करते हैं, साथ में जॉब प्रोफाइल की बात करते हैं। जैसा कि मैंने बताया SSC GD के अंतर्गत इतनी सारी जो फोर्स है इसमें जो है आप लोगों को चयन किया जाता है आप लोगों का। अब इसमें अलग अलग सभी का जॉब प्रोफाइल होता है। जैसे कि बीएसएफ की बात करें तो बीएसएफ जो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है और इसमें आप लोगों को जो है बॉर्डर यानी जो पाकिस्तान वाला जो एरिया है, ठीक है, पाकिस्तान और बांग्लादेश वाला जो एरिया है, इसकी रक्षा करना बीएसएफ का काम होता है, ठीक है, ये आप लोगों को पता होगा। और उसी अकॉर्डिंग आपको जो है ये जॉब प्रोफाइल देखने को मिलेगी कि आपको बॉर्डर पे जो है बंदूक लेके खड़ा होना पड़ेगा, सिंपल सी भाषा में, ठीक है। आप अगर बात करें इसमें अलाउंस की या फिर वैकेंसी जो आपके सैलरी की, तो इसमें ज़्यादा कुछ सैलरी नहीं बनती है, क्योंकि एक जगह पे आपको एक पर्टिकुलर जगह पे ही आपको अपनी ड्यूटी देनी होती है। सीआईएसएफ की बात करते हैं तो सीआईएसएफ देखिए ये आप लोगों का है इंडस्ट्रियल, जैसे कि अगर हम बात करें बड़े बड़े रेलवे स्टेशन, ठीक है, उसके बाद फिर आपके एयरपोर्ट्स, ठीक है, मेट्रो स्टेशन या फिर बड़े बड़े जो औद्योगिक कारखाने हैं गवर्नमेंट के, वहाँ पे जो है इनकी सेवा देनी होती है। और दूसरी चीज़ जो बड़े बड़े सेलिब्रिटी है वहाँ भी सीआईएसएफ को जो है तैनात किया जाता है उनकी सुरक्षा के लिए। इसमें सैलरी अच्छी मिलती है आप लोगों को, ठीक है, ज़्यादा सैलरी वाली पोस्ट है। उसके बाद आपका है सीआरपीएफ, तो सीआरपीएफ को पता है आतंकवादी गतिविधियों से लड़ने का काम करती है सीआरपीएफ, है ना। और यहाँ पर आपको ग्रुप में काम करना पड़ेगा बटालियन के तौर पे। फिर है आपका इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस यानी आईटीबीपी, तो ये आप लोगों को जो है जो नेपाल वाली सॉरी जो आपकी चाइना वाली सीमा है, ठीक है, चाइना वाली जो सीमा है वहाँ पर आपका जो तिब्बत वाला जो एरिया है वहाँ पे आपको इसकी तैनाती होती है और वहाँ पे आपको वर्क करना पड़ेगा, वहाँ पे आपकी ड्यूटी लगेगी। सशस्त्र सीमा बल की बात करें एसएसबी, तो एसएसबी जो है आप लोगों को मैक्सिमम सचिवालय में देखने को मिलेगी, ठीक है, सचिवालय में मिलेगी। जैसे कि अगर हम बात करें राष्ट्रपति भवन, प्रधानमंत्री भवन, ठीक है, और जितने भी ये जो बड़े अधिकारी हैं इनके जो बंगले हैं वहाँ पे दिल्ली में जो है आपको ये पोस्ट देखने को मिलती है। एनसीबी मतलब नारकोटिक्स ब्यूरो यानी ड्रग्स वगैरह का जो है जो सप्लाई होता है उनको रोकने का काम करता है, ठीक है। और यहाँ पर फिर आप लोगों का एसएसएफ जो है वो आप लोगों को जो है नेपाल, ठीक है, भूटान, है ना, इन बॉर्डर पे आपको देखने को मिलती है। तो वैकेंसी की बात करें तो सभी वैकेंसी बॉर्डर वाली है, ठीक है। अगर हम बात करें सीआईएसएफ की, ठीक है, एसएसबी की और एसएसएफ की, ये भी ये तीन वैकेंसी ऐसी है जहां पर आप लोगों को आ, किसी पर्टिकुलर जगह पे देश के अंदर जो है सेवा देने का मौका मिल सकता है। तो जॉब प्रोफाइल की बात कर ले, सैलरी की बात करें तो सैलरी में आपको एसएसएफ की सैलरी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। और फिर आप लोगों का जो मैंने बताया एनसीबी और एसएसएफ, ठीक है, ये दो पोस्ट ऐसी जहाँ पर आप लोगों को जो है ऑल इंडिया कट ऑफ भी देखने को मिलेगी और वैकेंसी में जो है कम भी देखने को मिलेगी और इसकी जो सैलरी वो भी ज़्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। सारी चीज़ें उम्मीद है मैंने डिस्कस कर लिया। अगर कोई डाउट है या कुछ चीज़ें बची है जो आपके डाउट में थी और क्लियर नहीं हुई तो आप कमेंट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।